Hello everyone, welcome back to our channel. मैं शोभनी Shobhni Rawat beauty channel से। मैं आज आप लोगों के साथ आप लोगों की स्किन रिलेटेड प्रॉब्लम का वन सॉल्यूशन लेकर आई हूँ, स्क्रब। जी हाँ, अगर आप लोग अभी तक स्क्रब को यूज़ नहीं करते हैं तो इसका स्क्रब से रिलेटिव आपको बहुत सी बातें हैं जो जान लेनी चाहिए, जो आपकी स्किन से रिलेटिव सारी प्रॉब्लम को सॉल्व करेगा। लाइक आपको पिंपल्स है, रेडनेस की प्रॉब्लम है, आपकी स्किन का कलर फेयर नहीं हो रहा है, समथिंग जितनी भी प्रॉब्लम है आपकी सारी प्रॉब्लम का वन सोल्यूशन है आपका स्क्रब। अगर आप लोगों ने विंटर में स्क्रब को स्टार्ट नहीं किया है, ये एवरयूथ का स्क्रब है, आप कोई भी कंपनी का कोई भी स्क्रब ले सकते हैं। आपको स्क्रब से रिलेटेड जो जानकारी है वो मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ, उससे आपको क्या बेनिफिट होंगे। स्क्रब हमारी स्किन की डीपली क्लीनिंग करता है, आपको ये मालूम है। और विंटर में हमारी जो स्किन है काफ़ी ज़्यादा डल पड़ जाती है, because जो हमारे ओपन पोर्स हैं क्लोज हो जाते हैं। हमारे अगल बगल जो हम पॉल्यूशन है या धूप में बैठते हैं तो इससे हमारी जो स्किन है उसके ओपन पोर्स क्लोज हो जाते हैं। हमारी स्किन का जो स्किन कलर होता है वो काफ़ी ज़्यादा डाउन पड़ जाता है। साथ साथ हमें पिंपल्स हुए, रेडनेस हुई, ऐसी प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा बढ़ जाती हैं। सबसे पहले बात करते हैं पिंपल्स की। अगर आपको पिंपल्स हो रहे हैं, आपकी स्किन में पिंपल्स होते हैं और विंटर में ये प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, तो आपको वीकली हफ्ते में दो बार स्क्रब करना चाहिए। आप एवरीयूथ का ले सकते हैं, लाइक किसी भी कंपनी का ले सकते हैं, बट आपको दो बार स्क्रबिंग करनी है। जी हाँ, आप चाहें तो स्टीम ले सकते हैं, स्टीम के बाद स्क्रब कर सकते हैं, बट वीकली आपको अगर पिंपल्स की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा हो रही है तो आप वीकली स्क्रब को दो बार कीजिए। आप देखेंगे कि क्या आपकी जो स्किन की प्रॉब्लम है, पिंपल्स की प्रॉब्लम है, काफ़ी ज़्यादा रिलीफ मिल रहा है आपको स्क्रबिंग करने से। सेकंड बात करते हैं, अगर आपको पिंपल्स नहीं है बट आपको इस तरह से रेडनेस हो रही है, आपके बहुत पुराने ऐसे दाग हैं जो पड़े हुए हैं, अगर आप वीकली पर हफ्ते में दो बार स्क्रबिंग करते हैं तो इस तरह की रेडनेस भी दूर होगी। साथ साथ इस प्रकार के जो दाग धब्बे होते हैं, काले दाग, धीरे धीरे आपकी स्किन से दूर हो जाएंगे। स्क्रबिंग में खुद इतना मॉइस्चर हो जा होता है कि जो आपकी स्किन की अच्छे से ऑयल ऑयलिंग करता है, साथ साथ आपको स्किन को डीपली क्लीन करता है। तो अगर आप लोगों को इस तरह से कोई भी दाग धब्बे निशान है तो भी आपको विंटर में स्पेशली दो बार स्क्रबिंग ज़रूर करनी चाहिए। थर्ड बात करते हैं, हमारी स्किन का जो कलर कलर है जो कि बहुत ज़्यादा डाउन पड़ गया है, जो कि विंटर में ऑलमोस्ट हर लेडीज़, हर लड़की की ये प्रॉब्लम है कि जो स्किन का कलर होता है वो ज़्यादा बहुत ज़्यादा डाउन पड़ जाता है। तो आपको क्या करना है, आप वीकली इस स्क्रब से स्क्रब कीजिए। अगर आप हो सके तो आप नाइट टू नाइट हर दो दिन में नाइट में स्क्रब कीजिए, उसके बाद कोई भी लाइट मॉइस्चराइज़र लगा लीजिए। आप देखेंगे कि जो आपकी स्किन का कलर है काफ़ी ज़्यादा फेयर होने लगा है, क्योंकि कोई भी फेयर एंड लवली से या कोई भी फेयरनेस क्रीम से स्किन का कलर फेयर नहीं होता है। स्किन जब हेल्दी होती है तब अपने आप आपको स्किन आपकी फेयर लगती है। जी हाँ, और फेयर अगर आपकी स्किन है तो आपको कोई भी फेयरनेस क्रीम की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। हेल्दी स्किन है तो आपको कोई भी फेयरनेस क्रीम की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि जो हमारी ब्लड सर्कुलेशन है स्क्रब करने से जो हमारा स्किन का पीएच बैलेंस होता है साथ साथ ब्लड ब्लड सर्कुलेशन बढ़ता है। इससे जो हमारी स्किन है काफ़ी ज़्यादा फेयर लगती है। तो आप हर दो दिन में रात को स्क्रब कीजिए, उसके बाद कोई भी लाइट मॉइस्चराइज़र लगा लीजिए। आप देखेंगे कि आपकी स्किन का जो कलर है काफ़ी ज़्यादा फेयर हो गया है। तो तीन ऐसी प्रॉब्लम होती हैं जो बेसिक हैं, लाइक फ़र्स्ट है पिंपल्स की, सेकंड है रेडनेस काले दाग धब्बों की, थर्ड है जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है फेयरनेस की। तो इन तीनों प्रॉब्लम का वन सोल्यूशन है स्क्रब। आप कोई आप कोई भी कंपनी का स्क्रब लीजिए, लाइक एवरूथ का भी आता है, दस रुपये के पाउच से स्टार्ट है, आप अपने जेब के अकॉर्डिंग कोई भी ले सकते हैं या किसी भी कंपनी का लीजिए। आपको आपकी स्किन में स्क्रबिंग ज़रूर करनी है, विंटर में स्क्रबिंग बिल्कुल मत अवॉइड कीजिए और अपनी स्किन को डीपली क्लीन कीजिए। I hope आप लोगों के लिए ये नॉलेज काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल होगी। तो चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक शेयर करना मत भूलिएगा।